दोस्तों क्या आप भी एक प्रीमियम इंडियन एसयूवी लेना चाहते हैं और Tata Harrier और Tata Safari के बीच फंसे हुए हैं कि किस कार को लेना आपके लिए होगा बेस्ट? दोस्तों यहां पर आप सभी लोगों के लिए खास जानकारी लेकर आए हैं, जहां पर आप सभी लोगों के सभी कंफ्यूजन्स को दूर किया जाएगा। आप सभी लोग अगर Tata Harrier को लेना चाहते हैं या फिर Tata Safari को, दोनों ही में एक लाख रुपए का फ़र्क है। आखिर इतना ज़्यादा कन्फ्यूजन है, दूर कौन करे? तो हम आप चुके हैं आप सभी लोगों के इस खास कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए और आप सभी लोगों के एक लाख रुपए बचाने के लिए। मजाक नहीं है, एक लाख रुपए बहुत ही बड़ी रकम होती है। Tata Harrier को लिया जाए या फिर उस जगह पर Tata Safari को लिया जाए, सिक्स और सेवन सीटर को देखते हुए। जानते इस कमाल की वीडियो में वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस के लिए चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आप लेटेस्ट वीडियोस को नोटिफिकेशन कभी मिस न कर पाएँ। दोस्तों यहाँ पर हम आज बात करेंगे Tata Safari और Harrier के बीच में कुछ खास डिफरेंस की, कि आखिर आप सभी लोगों को Tata Safari में Tata Harrier से कौन कौन सी चीज़ें ज़्यादा मिलती है, जहां पर आप सभी लोगों को किसी भी मॉडल्स पर किसी भी वेरिएंट वाइज आप सभी लोगों को टाटा Safari में एक लाख रुपए ज़्यादा देने पड़ते हैं कंपेयर टू Tata Harrier. तो आइए जानते हैं इस कमाल की वीडियो में। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम इसके इंजन की ही बात कर लेते हैं, इसका दिल की बात, यानी कि सबसे पहले दिल यानी कि इंजन की बात करते हैं। तो यहाँ पर Tata Safari और Tata Harrier पर सेम इंजन डाल दिया गया है। ऐसा क्यों किया है पता नहीं, थोड़ी सी पावर ज़्यादा देनी चाहिए थी, लेकिन अब क्या करें भाई, नहीं दिया तो नहीं दिया। यहाँ पर Tata Safari और Tata Harrier दोनों ही पर आपको टू पॉइंट जीरो लीटर का डीजल इंजन मिलता है, जो ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ही ट्रांसमिशन पर आती है। आपको सिक्स स्पीड मैनुअल और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलता है। दोनों ही जो है वो फ्रंट व्हील ड्राइव है। भाई Tata Harrier या Safari में आपको पेट्रोल कब मिलेगा, ये हमें टाटा से पूछनी चाहिए। भाई टाटा जवाब दो, आखिर हमें Tata Harrier या फिर Safari पर पेट्रोल ऑप्शन कब मिलेगा। काफ़ी लोग इन दोनों कार को इसलिए पसंद नहीं करते क्योंकि उनको पेट्रोल का ऑप्शन नहीं मिलता, क्योंकि आप सभी लोगों को भी जानते हैं एक बड़ी कार पर आपको पेट्रोल इंजन मिले तो काफ़ी ज़्यादा बेहतर होता है। फिर भी फिर भी ठीक है, डीजल इंजन भी पावर काफ़ी अच्छी है, one hundred sixty seven point sixty three B H P और पावर के साथ साथ डीजल इंजन है तो ऑब्वियसली इसकी न्यूटन मीटर भी काफ़ी ज़्यादा होगी, यानी कि टॉर्क तीन सौ पचास न्यूटन मीटर का टॉर्क भी दिया गया है। दोस्तों अगर आप इनमें से किसी भी कार को लेते हैं तो आपको सब Tata Harrier पर सत्रह किलोमीटर प्रति लीटर और Tata Safari पर थोड़ी कम, लगभग पंद्रह से सोलह किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज मिलेगी। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली Harrier फाइव सीटर है और Safari सेवन सीटर है, कुछ खास फीचर है, थर्ड रो सीटिंग है, एसी कूलेंट वगैरह काफ़ी चीज़ें हैं जिस कारण से आपको थोड़ी सी माइलेज कम मिलेगी। अब बात करते हैं कुछ और डिफरेंस की, आखिर क्या क्या चीज़ें टाटा ने Safari Harrier के अंतराल इसमें क्या क्या चीज़ें डाल दी है। यहाँ पर अगर हम बात करें इसके ब्रेक्स की तो आपको चार से पाँच लाख रुपए की कार में भी आपको फ्रंट फ्रंट पर डिस्क और रियर पर ड्रम ब्रेक दिया जाता है, जो आप जानते ही होंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर थोड़ी सी टाटा ने अपनी अपनी जो हरकतें हैं उसको सुधारी है और बीस लाख के कार पर या फिर पंद्रह लाख के कार पर आपको डबल डिस्क ब्रेक दी गई है टाटा Safari पर। तो ये थोड़ी सी चीज़ें अच्छी लगी हमें, बाकी आप अपने अपनी राय कमेंट करें। यहाँ पर अगर हम बात करें यहाँ पर आप सभी लोगों को, तो यहाँ पर आपको सोलह इंच और सत्रह इंच के टायर्स ऑप्शन मिलते थे Tata Harrier पर पहले, अभी भी मिलती है, ऐसी नहीं है, अभी भी मिलती है, और सोलह इंच और सत्रह इंच। लेकिन अगर आप टाटा के Safari को लेते हैं तो वहाँ पर आपको मिलती है सोलह इंच और अठारह इंच की, यानी कि टॉपेस्ट वेरिएंट पर आपको अठारह इंच, यानी कि मतलब टाटा का कहना है कि आप बीस लाख रुपए लगाएं, मैं आपको एक इंच ज़्यादा बड़ी दूंगा टायर। और देखते हैं कि क्या होती है, यानी कि यहाँ पर आपको Tata Safari पर तो एक इंच ज़्यादा टायर्स ऑप्शन मिलता है, फिर ऑप्शन तो ठीक ही है। इसके बाद अगर हम बात करें इसके लेंथ, ब्रेथ और हाइट की, जो कि सबसे बड़ी चीज़ है इसकी डायमेंशंस की। यहाँ पर अगर हम बात करें Harrier की, तो यहाँ पर आपको मिलती है फोर फाइव नाइन एट, यानी कि लगभग आपको फोर पॉइंट सिक्स मीटर की लेंथ मिलती है। और वहीं पर अगर हम Safari की बात करें तो वहाँ पर आपको फोर डबल सिक्स वन, यानी कि लगभग six point six six metre की लेंथ मिलती है। भाई अगर आप सेवन सीटर लेते हो तो Harrier पर यानी कि आपको Harrier से लगभग सिक्सटी थ्री एम एम ज़्यादा लेंथ मिलती है, मात्र सिक्सटी थ्री एम एम। अगर आप इसे सुनकर देखिए तो काफ़ी ज़्यादा लगता है ना, लेकिन आपको मैं बता दूं कि ये चार से पाँच यानी कि लगभग एक हाथ के आसपास बड़ी है। यानी कि अगर आप दोनों ही कार को सामने भी खड़ी कर दें ना तो भी आपको ज़्यादा कुछ खास फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। खैर फिर भी बड़ी तो बड़ी होती है ना, सिक्सटी थ्री एम एम भी ठीक है, बड़ी तो है। यहाँ पर ब्रेथ की बात करें तो अठारह सौ चौरानवे एम एम की ब्रेथ यहाँ पर Tata Harrier पर है और अठारह सौ चौरानवे एम एम की ब्रेथ जो है वो Tata Safari पर भी है, यानी कि चौड़ाई पर कोई डिफरेंस नहीं है भाई, थोड़ी सी तो डिफरेंस दे देता, भले ही छः एम एम की क्यों ना। यहाँ पर अगर हम हाइट की बात करें तो सत्रह सौ छः एम एम की हाइट है Harrier की और सत्रह सौ छियासी एम एम की हाइट है Tata Safari की, यानी कि लगभग अस्सी एम एम की हाइट थोड़ी ज़्यादा है, यानी कि थोड़ी सी देखने को ज़्यादा मिलेगी, लेकिन फ्रंट से नहीं, ये बैक से, क्योंकि थर्ड रो सीटिंग है तो पीछे से इसको थोड़ी सी बढ़ाना ज़रूरी था, जिस कारण से Tata Safari पर थोड़ी सी हाइट को बढ़ाया गया है। अब बात करते हैं ग्राउंड क्लियरेंस की। दोस्तों एक लाख रुपए कम लगाएं या आप एक लाख रुपए ज़्यादा लगाएं, दोनों ही पर आपको दो सौ पाँच एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। कोई बड़ी कोई खास चीज़ नहीं है। अगर हम देखें तो दो सौ पाँच एम एम दो सौ एम एम से ऊपर की जो ग्राउंड क्लियरेंस होती है काफ़ी बेहतर होती है, तो जिस कारण से दोनों ही कार फिर भी एवरेजली ठीक है, कोई डिफरेंस नहीं है, फिर भी बेस्ट है। यहाँ पर अगर हम बूट स्पेस की बात करें तो अगर आप Tata Harrier को लेते हैं तो ऑब्वियसली ये फाइव सीटर कार है तो आपको थोड़ी सी तो ज़्यादा जगह मिलेगी, जहाँ पर आप इसके बूट स्पेस यानी कि इसके डिक्की पर यानी कि बैक पर भी आप काफ़ी सारे सामानों को डाल सकते हैं। लेकिन वहीं पर अगर हम यहाँ Tata Safari की बात करें तो वहाँ पर आपको सेवन सीटर या फिर सिक्स सीटर ऑप्शन के बाद केवल सेवेंटी थ्री लीटर की बूट स्पेस मिलती है, जिसमें आप छोटी सी बैग वगैरह रख सकते हैं, कोई ख़ास बड़ी स्टोरेज नहीं मिलती है। किसी बच्चे को भी अगर आप घुसा दें तो वो भी नहीं घुस पाएगा। खैर ये तो बात की बात है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप सभी लोगों को इसके बेस मॉडल पर दो एयरबैग और टॉप वेरिएंट पर सिक्स एयरबैग ऑप्शन दिए गए हैं। सेफ्टी के मामले में दोनों ही कार बिल्कुल सेम है। कुछ कुछ खास फीचर हैं जो छाट कर निकाले गए, जो माइनर सी डिफरेंस है वो Tata Safari पर आपको ज़्यादा मिलती है, जिससे आप इग्नोर कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों अगर हम टच स्क्रीन की बात करें, फ्रंट डैशबोर्ड की बात करें, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें या फिर स्टीयरिंग की बात करें या फिर एसी वेंट की बात करें, सभी चीज़ें दोनों ही कार पर बिल्कुल सेम मिलती है। सेवन इंच का टच स्क्रीन दोनों ही कार पर मिलती है, सेम फीचर के साथ आने वाला टच स्क्रीन दोनों ही कार पर दिया गया है, तो कोई डिफरेंस आपको नहीं मिलता है। डैशबोर्ड भी सेम है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी दोनों ही कार पर बिल्कुल सेम है। कुछ कुछ फीचर वगैरह भले ही आपको दोनों ही पर थोड़ी सी कम बेसी मिल जाए, लेकिन बाकी चीज़ें सेम है। एक चीज़ थोड़ी सी डिफरेंस है, अगर Tata Safari को अगर आप लेते हैं तो यहाँ पर आपको बेस मॉडल पर फोर स्पीकर्स मिलती है, और अगर आप वहीं पर Tata Harrier के बेस मॉडल को लेते हैं तो वहाँ पर आपको सिक्स स्पीकर्स मिलते हैं, और जो दो ट्वीटर्स आगे दिए जाते हैं वो दोनों ही कार पर मिल जाएगी। यहाँ पर अगर आप बात करें तो दोनों ही कार का अगर हम कोई भी वेरिएंट की बात करें तो सभी वेरिएंट जो है वो एक लाख रुपए ज़्यादा है Safari की और एक लाख रुपए कम है Harrier की। यानी कि अगर हम यहाँ पर second top model second base model की बात करें एक्स एम की, तो यहाँ पर आप सभी लोगों को Tata Harrier की जो यहाँ पर Tata Harrier की जो प्राइस है वो पंद्रह लाख रुपए है। वहीं पर Tata Safari की जो जो प्राइस है वो सोलह लाख है। दोनों की जो मॉडल्स है वो एक्स एम है, फीचर भी दोनों पर सेम है, इंजन भी सेम है, डायमेंशन थोड़े सी डिफरेंस है। दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोगों को कुछ और चीज़ें मिलती है जो यहाँ पर आप सभी लोग बता दें कि डी आर एल्स जो मिलती है दोनों ही कार पर वो L E D fitted D R L है, जो आप जानते ही हैं। दोनों ही कार पर जो फ्रंट लुक भी है वो भी लगभग नाइन्टी परसेंट सेम है, मिलती जुलती है। जैसे फ्रंट का ग्रिलिंग जो है वो Tata Safari पर थोड़ी सी पहले के मुकाबले चेंज किए गए हैं, यानी कि हेयर से थोड़े से चेंजेस किए गए हैं। यहाँ पर दोनों ही कार पर आपको बेस मॉडल से ही प्रोजेक्टर हेडलैम्प और L E D tail lamp वगैरह देखने को मिल जाती है, तो ये ठीक है, काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो ये कुछ खास डिफरेंसेस है जो आप सभी लोगों को Tata Harrier और Safari पर एक लाख रुपए कम और ज़्यादा देखने पर मिलती है। कौन सी कार को आप लेना चाहेंगे, कौन सी कार को आप लेना चाहेंगे, या फिर मतलब फाइव सीटर ऑप्शन के साथ आने वाली कार को आप लेना चाहेंगे या फिर सिक्स सीटर ऑप्शन के साथ या फिर सेवन सीटर के साथ, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आप मेरे राय पूछें तो आपको मैं बता दूं कि एक लाख रुपए ज़्यादा आपको जरूर लिया जा रहा है, लेकिन डायमेंशन पर कोई खास डिफरेंस नहीं है। आपको यहाँ पर Tata Safari पर थर्ड रो सीट मिलती है, यहाँ पर rear third row A C vent वगैरह मिलती है, तो ये काफ़ी प्लस पॉइंट है एक कार के लिए। एक इंच टायर्स ऑप्शन भी ज़्यादा है, लेकिन बेस मॉडल पर तो ऑब्वियसली आपको व्हील कवर ही मिलेगा, तो आपको टायर्स ऑप्शन बड़े नहीं मिलेगा। फिर भी मैं आपको बताऊं तो Tata Safari आपके लिए ज़्यादा बेहतर ऑप्शन रहेगा कंपेयर टू Tata Harrier. आपकी पसंद क्या है कमेंट करके बताइए। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। एक सही नए हेल्प वीडियो के साथ मिलता हूं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।